हेलो फ्रेंड्स, अगले वाले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। If the law of the force B mu U की power four minus ten upon nine A U to the power five, अगर किसी पार्टिकल पर लगने वाला फोर्स म्यू इंटू यू की power four minus nine ten upon nine A U की पावर फाइव हो and the particle is projected from an apse at a distance five A with a velocity equal to under root five upon seven. Okay, अगर किसी पार्टिकल को फाइव ए डिस्टेंस से एप्स से प्रोजेक्ट किया जाता है और उसकी वेलोसिटी हो अंडर रूट पाँच अपॉन सात, that is the circle of the same distance, जो कि सर्कल की वेलोसिटी है सेम डिस्टेंस से, यानी फाइव ए से सर्कल की वेलोसिटी के बराबर है। Okay, so that the orbit is limaçon, तो मेरे को दिखाना है कि जो, जो पार्टिकल का जो पाथ है वो लेमाकोन है, जो कि बराबर होता है R is equal to A three plus के two cos theta. This is my question. Suppose किया क्वेश्चन को हल करने के लिए मैंने कहा कि suppose that capital P is central acceleration, capital P is central acceleration. अगर केंद्रीय त्वरण पी हो, देन मेरे को क्वेश्चन में गिवन है पी बराबर कितना दे रखा है मेरे को, म्यू इंटू यू की पावर फोर माइनस दस बटे नौ ए यू की power five, but U is equal to होता है वन अपॉन आर के, तो मेरा पी निकल जाएगा, पी बराबर क्या हो जाएगा भाई, देखो आप, ये निकल करके आएगा म्यू इंटू एक बटे आर की पावर फोर माइनस दस ए बटे नाइन आर की पावर फाइव। क्लियर है ना। अब मैं वेलोसिटी की बात करता हूँ। सपोज दैट क्वेश्चन के अंदर जो दे रखा है पहले लिख दूँ उसके बाद बताऊँगा। कैपिटल बी द वेलोसिटी, अगर कैपिटल बी वेलोसिटी हो, किसकी वेलोसिटी हो, be the velocity of circle, at distance five A, जो क्वेश्चन के अंदर गिवन है, एट डिस्टेंस फाइव ए। ध्यान से सुनना, क्वेश्चन के अंदर कह रहा है कि विद ए वेलोसिटी जो कि अंडरूट पाँच बटे सात गुना है, that is the velocity of the circle at same distance. इधर भी इक्वल का निशान लगा हुआ है, इधर सेम बोल रहा है। मैंने वही कहा है कि जो मेरे पास central orbit की जो वेलोसिटी है, जो पार्टिकल central orbit का जो पार्टिकल है उसकी वेलोसिटी है अंडरूट पाँच गुना है किसके, वेलोसिटी ऑफ द सर्कल के। तो मैंने क्या मान लिया कि अगर वी मेरे पास वेलोसिटी ऑफ द सर्कल हो at a distance five A पर, तो हमारे पास फार्मूला होता है बेटा, ध्यान से सुनना, V square upon five A बराबर होता है central acceleration P at R is equal to five A. Okay, यानी सेंट्रल एक्सीलरेशन की value R is equal to उस दूरी के ऊपर हमेशा फार्मूला होता है V square upon five A, यानी वो दूरी। ओके, यहाँ से मैंने कैलकुलेट किया रिजल्ट, तो ये निकल कर के आया भाई, ये निकला मेरे पास V square upon five A, V square upon five into A जो दूरी थी बराबर R is equal to five A रखा सेंट्रल एक्सीलरेशन के अंदर, म्यू इंटू एक बटे पाँच ए की पावर फोर माइनस दस ए बटे नौ पाँच ए की पावर फाइव। क्लियर है ना? आगे की तरफ चलता हूँ, इसको सॉल्व करता हूँ और रिजल्ट देखता हूँ कितना है। तो ये मेरे पास निकल करके आया फार्मूले से, ये होता है मेरा फार्मूला। ये मेरे पास निकल करके आया भाई capital V square upon five A is equal to mu into one upon पाँच ए की पावर चार यानी पच्चीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस ए की पावर फोर माइनस ये हुआ दस ए डिवाइडेड बाई नाइन गुना पाँच गुना कितना भाई, ए, इसकी पावर पाँच है, पाँच पंजे पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस पंजे छः सौ पच्चीस, पच्चीस गुना पच्चीस छः सौ पच्चीस होता है ना, गुना छः सौ पच्चीस और ए की पावर कितनी फाइव, एक पावर से पावर कैंसिल हो चुका है। ओके, यहाँ से मेरे पास निकला V square upon five A is equal to mu into, हालांकि मैं एक चलो एक बटे छः सौ पच्चीस माइनस ध्यान से देखना है भाई, इससे ये कैंसिल, ठीक है ना, ऊपर निकल करके आया कितना दो बटे नौ गुणा छः सौ पच्चीस इंटू वन अपॉन ए की पावर फोर is equal to निकला मेरे पास V square upon five A बराबर हुआ मेरे पास म्यू अपॉन ए की पावर फोर। यहाँ से मैंने एक बटे छः सौ पच्चीस कॉमन ले लिया तो कितना निकला भाई वन माइनस दो बटे नौ। ध्यान से सुनना, एक पावर से पावर कैंसिल, ये निकल करके आया V square upon five is equal to कितना निकला भाई ये म्यू अपॉन ए की पावर थ्री गुणा एक बटे छः सौ पच्चीस गुणा सात बटे नौ। ओके, यहाँ से रिजल्ट निकल करके आया, मैं we square की वैल्यू निकाल रहा हूँ। V square is equal to हुआ मेरे पास सात म्यू बटे ए की पावर थ्री गुणा नौ गुणा छः सौ पच्चीस गुणा पाँच, पाँच इकन पाँच बचा एक, पाँच दूनी दस, दो पाँच पंजे पच्चीस, इससे ये कैंसिल, ये निकला एक सौ पच्चीस। Okay, V square is equal to निकला सात म्यू बटे नाइन ए की पावर थ्री, नाइन इंटू ए की पावर थ्री और पाँच की पावर थ्री, पाँच की पावर पाँच ए की पावर थ्री। मेरे को वी की वैल्यू चाहिए तो v is equal to निकल गया भाई कितना, अंडर दी रूट सात म्यू बटे नाइन इंटू पाँच ए की पावर थ्री। क्लियर है ना? आगे की तरफ चलता हूँ। <clears throat> पहले मैं सपोज करूँगा वेलोसिटी, उसके बाद आगे की बात करूँगा। Suppose that capital V one is the small v one is velocity of particle, then मेरे को गिवन क्या है भाई, मेरे को गिवन दैट पहले लिख रहा हूँ भाई मैं, मेरे को दिया हुआ है V one is equal to under root पाँच बटे सात इंटू कैपिटल वी। ध्यान से देखना ये कैसे गिवन है, पूरा डिटेल में बताऊंगा। क्वेश्चन के अंदर कह रहा है कि particle is projected from an apse at a distance five a with the velocity, with जो वेलोसिटी है वो पाँच बटे सात गुना है वेलोसिटी ऑफ द सर्कल के सेम दूरी से, साफ साफ लिखा हुआ है। That is in a circle at a same distance which is equal to पाँच बटे सात गुना अंडर रूट के अंदर equation velocity of the circle at a distance five a. Okay, जो क्वेश्चन सेम डिस्टेंस को मैं दूसरे तरीके से कह रहा हूँ at a distance five a, कोई दिक्कत तो नहीं है। यानी पार्टिकल की वेलोसिटी है पाँच बटे सात गुना है वेलोसिटी ऑफ सर्कल के, मैंने वही लिखा, मेरे को क्वेश्चन के अंदर साफ साफ दिया हुआ है। अगर पार्टिकल की वेलोसिटी वी वन है तो वी वन कितना गुना है अंडर रूट पाँच बटे सात इंटू कैपिटल वी, और कैपिटल वी किसकी वेलोसिटी है, इज वेलोसिटी ऑफ सर्कल। ये पहले ही कैलकुलेट कर चुका हूँ मैं, velocity of circle. So that यहाँ से मेरे पास जो रिजल्ट बन जाएगा कितना निकल करके आएगा, मैं v की वैल्यू पुट करूँगा और अगला रिजल्ट कैलकुलेट करूँगा। यहाँ से निकला v one is equal to, आप चाहो तो इसको v भी मान सकते हो, अंडर दी रूट पाँच बटे अंडर दी रूट सात गुणा v की वैल्यू देखो कितनी है, गुणा इसको लिख सकता हूँ मैं अंडर दी रूट सात गुणा अंडर दी रूट म्यू बटे, ये हुआ मेरे पास तीन रूट से बाहर आया गुणा पाँच की पावर थ्री, एक पाँच रूट से बाहर आया पाँच ए अंडर रूट पाँच गुणा अंडर रूट ए, कोई दिक्कत नहीं है। अंडर रूट सात से अंडर रूट सात कैंसिल, अंडर रूट पाँच से अंडर रूट पाँच कैंसिल, वी वन की वैल्यू निकल करके आई कितनी भाई, ऊपर तो निकला अंडर दी रूट म्यू बटे नीचे मेरे पास निकल करके आया कितना, ध्यान से देखना है आपको, ये हो जाएगा पाँच तिया पैंतीस, अंडर रूट के अंदर लिख रहा हूँ सारे के सारे को अंडर दी रूट दो सौ पच्चीस, ओके, और इसको फिर से मैंने लिख दिया ए की पावर थ्री। देखो आप ये निकल करके आएगा भाई, ठीक है ना।
होता है सर, ये कैसे निकलेगा, निकाल करके दिखा रहा हूँ मैं। We one is equal to निकला, ऊपर से तो निकला अंडर दी रूट म्यू बटे कितना निकला, पंद्रह निकला ना, ये निकला पंद्रह A under the root A. जब मैं इसको सारी क्वांटिटी को रूट के अंदर लिखूंगा, क्या मैं इसको ये नहीं लिख सकता भाई, V one is equal to under the root mu बटे पंद्रह का स्क्वायर लगा दो आप, पंद्रह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ पच्चीस नहीं होता क्या? ए रूट ए को क्या मैं ए की पावर थ्री नहीं लिख सकता क्या? मैंने वही तो लिखा है। क्लियर है ना, नो प्रॉब्लम। एक रिजल्ट मेरे पास ये आ चुका, मैं इसका यूज़ करूँगा। Now equation of central orbit की बात करता हूँ। We know that, क्या जानते हैं हम भाई, the equation of central orbit, central orbit का इक्वेशन होता है, कितना होता है भाई, आप भी जानते हो, H square into U plus D two U over D theta square is equal to P upon U square. But आपका जो पी है वो भी मैं आपको बता दूं, पी जो दिया हुआ है मेरे को दे रखा है कितना, मैं डायरेक्टली लिखूंगा म्यू इंटू ये दिया हुआ है यू की पावर फोर माइनस दस अपॉन नाइन ए यू की पावर फाइव। कहाँ से है, कैसे है, अभी आपको बता रहा हूँ। देखो आप, आपको सेंट्रल एक्सीलरेशन दे रखा है म्यू यू की पावर फोर माइनस दस अपॉन नाइन ए यू की पावर फाइव गिवन है ना, इस पर नज़र डालो यहाँ। क्लियर। आगे की तरफ चलते हैं। मैं putting the value of P करूँगा और रिजल्ट निकाल लूँगा। Putting value of P is equal to mu into U की पावर फोर दस अपॉन नाइन ए यू की पावर फाइव ऊपर वाले फार्मूले के अंदर इन अबव इक्वेशन। रिजल्ट निकल करके आया H square U plus d two U over d theta square is equal to P की वैल्यू डाली जो कि म्यू अपॉन ये है यू स्क्वायर और यहाँ है यू की पावर फोर माइनस दस बटे नौ ए यू की पावर फाइव। यहाँ से मेरे पास जो रिजल्ट बना मैं सीधा सीधा लिख रहा हूँ, H square U plus d two U over d theta square is equal to mu into divide करने के बाद यू की पावर टू माइनस दस बटे नौ ए यू की power three. Suppose that this is equation A. अब इक्वेशन ए का यूज़ करूँगा और अगला रिजल्ट निकालूँगा। मैं कह रहा हूँ multiply both side by two into d U over d theta, और मैंने इंटीग्रेट किया किसके रिस्पेक्ट में, with respect to theta. Okay, तो ये वाला जो है और किसको किया इक्वेशन ए को, ये वाली जो इक्वेशन इधर तो सीधा निकल करके आएगा, मैंने बहुत बार ये बात बता रखी है। इधर तो हो जाएगा मेरे पास H square U square plus के d U over d theta का complete square is equal to mu into यहाँ होगा integration of U square into two d U over d theta into d theta. गुणा करने के बाद माइनस के निकला दस upon nine A integration U की power three two into d U over d theta into d theta. ध्यान से सुनना मैंने किया क्या है, मैंने सिर्फ राइट हैंड साइड वाले को इंटीग्रेट कर रहा हूँ, लेफ्ट हैंड साइड वाले का इंटीग्रेशन के बाद मैंने डायरेक्ट रिजल्ट रख लिया जो कि हर बार फिक्स आता है। बहुत बार ये स्टेप मैं आपको बता चुका। तो जाहिर सी बात है यहाँ से निकल करके आएगा। बट एक चीज़ और भी लगा दूँ मैं साथ साथ, but V square is equal to जो होता है वो होता है H square U square plus के d U over d theta का कंप्लीट स्क्वायर। देन मेरी जो अबव इक्वेशन है कैन बी रिटन एज, ऊपर वाली equation can be like as, इस तरह से ऊपर वाली इक्वेशन होगी। क्या होगी भाई, ये हो जाएगा V square is equal to H square U square plus के d U over d theta का complete square is equal to mu into भाई डी थीटा से डी थीटा कैंसिल, जब मैं इसको डिफ्रेंशिएट इंटीग्रेशन करूँगा ये निकल करके आएगा दो यू की पावर थ्री बटे थ्री माइनस दस अपॉन नाइन ए इंटू, ये निकल करके आएगा कितना भाई, ज़रा ध्यान से देखना आप। जब मैं इसको इंटीग्रेट करूँगा, इंटीग्रेट करने के बाद ये निकल करके आएगा दो इंटू यू की power four upon four, clear. और इंटीग्रेशन के बाद प्लस आर्बिट्रेरी कांस्टेंट ए, मैंने इससे कट किया दो दूनी चार, इस दो से कट किया दो पंजे दस, क्लियर है ना। तो मेरे पास रिजल्ट निकल करके आया यहाँ से V square is equal to H square U square plus के D U over D theta का complete square is equal to mu into दो यू की पावर थ्री दो बटे तीन यू की पावर थ्री माइनस पाँच ए यू की power four upon nine plus arbitrary constant A. This is my equation one. Okay, initially मेरे को जो दिया हुआ है, इनिशियली फिर बता रहा हूँ मैं, ध्यान से देखना आप। इनिशियली मेरे को दे दे रखा है R is equal to five A eight apse, लिखा हुआ भी दिखा दूंगा मैं आपको। क्वेश्चन के अंदर साफ साफ कह रहा है कि the particle is projected at an apse, particle is projected from an apse at a distance five A, clear है ना। और वेलोसिटी जो मैं कैलकुलेट कर चुका था, देखो आप, वेलोसिटी जो थी मेरे पास वो थी we one, particle की जो वेलोसिटी थी इनिशियली वो मैं कैलकुलेट कर चुका था, कितनी थी, V one is equal to निकल चुका था मेरे पास, कितना निकला था भाई ज़रा देख लो आप इसको भी, अंडर रूट म्यू अपॉन दो सौ पच्चीस ए की पावर थ्री, देखो ओके, यानी V one is equal to मेरे पास क्या था, V one is equal to velocity of the particle है और जो के बराबर है कितना, अंडर दी रूट म्यू बटे दो सौ पच्चीस ए की पावर थ्री के। मैं इस इनिशियल कंडीशन का यूज़ करूँगा और रिजल्ट कैलकुलेट करूँगा। ओके, नाउ देखो आप भाई, पहले ये दो पार्ट उठा रहा हूँ, फ्रॉम इक्वेशन ए सीधा लिख भी रहा हूँ, from one equation, equation number one से मैंने रिजल्ट निकाला। ओके, और इसके दो पार्ट उठाए, ये इसके बराबर इक्वेट किया, ये हुआ मेरे पास V square is equal to H square U square plus के d u over d theta का कंप्लीट स्क्वायर। सिर्फ इस कंसेप्ट का यूज़ कर रहा हूँ, ध्यान से देखना आप, मैं यही कर रहा हूँ भाई। आर इज इक्वल टू होता है वन अपॉन यू के, मैंने आर की वैल्यू डाली तो ये निकला पाँच ए इज इक्वल टू निकला वन अपॉन यू के, यू की वैल्यू निकली वन अपॉन पाँच ए, आपके सामने है ना। But U is equal to कितना है वन अपॉन फाइव ए, और वी इज इक्वल टू कितना है भाई, वी भी लिख देता हूँ, वी इज इक्वल टू कितना है under the root mu upon two two five A की पावर थ्री। यहाँ से देखो यू बराबर वन अपॉन फाइव ए है, जब मैं d u over d theta की बात करूँगा तो ये हो जाएगा d over d theta one upon five A, constant का डिफ्रेंशिएशन ज़ीरो। दोनों रिजल्ट का यूज़ किया। ओके, पुटिंग, मैंने क्या कहा भाई, putting value of v and u in above result, ऊपर वाले रिजल्ट के अंदर मैंने दोनों की दोनों वैल्यू पुट कर ली, तो ये निकल करके आया वी स्क्वायर की वैल्यू डालते ही under the root mu upon दो दो पाँच ए की power three is equal to H square divided by U square की वैल्यू एक बटे पच्चीस ए स्क्वायर आ जाएगी plus d u over d theta की वैल्यू ज़ीरो। ओके भाई, और इसका क्या होगा स्क्वायर, इस स्क्वायर से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ये निकल कर क्या म्यू बटे दो सौ पच्चीस ए की power three is equal to H square बटे पच्चीस ए स्क्वायर, इससे ये है कैंसिल, इससे ये कैंसिल, तो H square is equal to निकल करके आएगा म्यू अपॉन नाइन ए। मैं इस रिजल्ट का भी यूज़ करूँगा। नाउ फिर इक्वेशन ए का यूज़ करूँगा मैं। फ्रॉम इक्वेशन ए, देखो आप, या इक्वेशन वन जो भी है मेरे पास, फ्रॉम इक्वेशन वन, कौन सी इक्वेशन है भाई, वन, ये तो हो चुका। फिर मैं इक्वेशन वन का यूज़ कर रहा हूँ और मैं फर्स्ट पार्ट को थर्ड पार्ट के इक्वल रख रहा हूँ, यानी मैं इसको इक्वेट कर रहा हूँ इसके। फिर कह रहा हूँ from equation one, from one equation और इक्वेशन वन के अंदर मैं डाल रहा हूँ कि v square is equal to बराबर है म्यू इंटू दो बटे तीन यू की पावर थ्री माइनस पाँच ए यू की power four upon nine plus A. Clear है ना? ये जो इक्वेशन वन है इसको इसके बराबर रखा, क्यों? तीन रिजल्ट बराबर हैं, ये बराबर किया मैंने इसके। क्लियर? आगे की तरफ चलता हूँ। तो मैं we square की वैल्यू डालूंगा। We square की वैल्यू आपके सामने है, ये देखो भाई, यहाँ से जैसे ही मैं we square की वैल्यू डालूंगा अंडर the root होगा म्यू बटे दो दो पाँच ए की पावर थ्री का complete square is equal to mu into ये निकला दो बटे तीन इंटू you की पावर थ्री एक बटे पाँच ए की पावर थ्री माइनस पाँच A upon nine into U की पावर फोर पाँच ए की power four plus A. Clear है ना? इससे ये कैंसिल, <clears throat> mu upon दो दो पाँच ए की power three is equal to ये निकल गया म्यू, ये निकला दो बटे तीन इंटू पाँच पंजे पच्चीस एक सौ पच्चीस ए की पावर थ्री माइनस पाँच ए बटे नाइन गुना एक सौ पच्चीस गुना पाँच एक सौ पच्चीस इंटू पाँच इंटू ए की पावर फोर प्लस के ए। एक पावर से पावर कैंसिल। आगे की तरफ चलते हैं। यहाँ से <clears throat> ये निकल करके आया भाई म्यू अपॉन दो दो पाँच ए की power three is equal to mu into, ध्यान से देखना है, पाँच से पाँच कैंसिल, दो बटे एक सौ पच्चीस इंटू तीन माइनस एक बटे, ध्यान से देखना है, नौ इंटू एक सौ पच्चीस इंटू ए की पावर थ्री प्लस के ए। इसमें से कॉमन लूँगा मैं और हल करूँगा, म्यू बटे दो दो फाइव ए की power three is equal to mu into, यहाँ से मैंने एक सौ पच्चीस इंटू थ्री कॉमन ले लिया, कितना बचा दो माइनस एक बटे तीन आपके सामने है, ठीक है ना। यहाँ बचेगा एक बटे तीन और इंटू वन अपॉन ए की पावर थ्री प्लस के ए। मैंने इसको इधर सॉल्व किया, यह निकला म्यू बटे दो दो पाँच ए की power three is equal to mu बटे एक सौ पच्चीस इंटू थ्री और तीन दूनी छः, छः में से गुणा पाँच बटे कितना, पाँच बटे तीन। देखो आप ध्यान से, तीन दूनी छः, पाँच बटे तीन, क्लियर है ना। देखो भाई और प्लस के कितना ए। अब देखो क्या होगा भाई, ज़रा ध्यान से देखो भाई आप, ये निकला म्यू बटे दो सौ पच्चीस ए की पावर थ्री इंटू ए की पावर थ्री भी है, इंटू यहीं लिख लो ए की power three is equal to, इससे तो ये कैंसिल, म्यू बटे ये हुआ पच्चीस इंटू नाइन ए की पावर थ्री प्लस के पच्चीस नंबर एक सौ पच्चीस, इससे ये कैंसिल, पच्चीस सौ पच्चीस, पच्चीस नंबर दो सौ पच्चीस cancel, A is equal to कितना आएगा ज़ीरो। वैल्यू डालूँगा, रिजल्ट निकालूँगा। उससे पहले एच स्क्वायर की वैल्यू कितनी थी, mu upon nine A. Okay, दोनों की दोनों वैल्यू डालूँगा इक्वेशन वन के अंदर। Now from equation one, so that from equation one, जो मेरी इक्वेशन है, नाउ अरे कहाँ तक है देखना भी तो चाहिए। फ्रॉम इक्वेशन वन, इक्वेशन में वन मेरी ये है ना, लिख रहा हूँ और इसके अंदर we square छोड़ रहा हूँ। इक्वेशन वन है मेरे पास H square U square plus के D U over D theta का complete square is equal to है म्यू दो बटे तीन यू की पावर थ्री माइनस पाँच ए यू की power four upon nine plus के ए। ये मेरी इक्वेशन वन है। Okay, this is equation one. अब मैं क्या करूँगा भाई, मैं वैल्यू डालूँगा <clears throat> एच स्क्वायर की और ए की। मैं कह रहा हूँ putting H square is equal to zero, sorry putting H square is equal to mu upon nine A and A is equal to zero in first equation, जो ऊपर वाली इक्वेशन है उसके अंदर ये दोनों की दोनों वैल्यू पुट की। एच स्क्वायर की वैल्यू पुट करते ही कितना निकला ये, म्यू अपॉन नाइन ए, और ये हुआ यहाँ पे यू स्क्वायर प्लस के D U over D theta का complete square is equal to mu into दो बटे तीन यू की power three five A U की power four upon nine plus के ज़ीरो। म्यू से म्यू कैंसिल हो चुका, क्लियर है ना। अगले वाला रिजल्ट निकालता हूँ और देखता हूँ क्या आता है भाई। अट्ठाईस मिनट का क्या तीस मिनट का लेक्चर हो चुका है। लेक्चर के सेकंड पार्ट के अंदर मैं इसको चेक करने की कोशिश करूँगा, इसको यहीं स्टॉप करता हूँ। ओके, सेकंड पार्ट के अंदर मैं यहीं से स्टार्ट करूँगा डिक्टो, और अभी स्टार्ट कर रहा हूँ, वरना लेक्चर बढ़ जाएगा बहुत ज़्यादा यार।